Sports Hour पे बहुत बहुत स्वागत है आपका और बात करेंगे इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मुकाबले की जो कल बीती रात खेला गया। हालांकि उसमें रिजल्ट नहीं आया, एक एक पॉइंट शेयर हो गया, लेकिन सबसे ज़्यादा उस मैच में चर्चा हुई तो वो हुई ishan kishan की। वो ishan kishan की इसलिए हुई क्योंकि जब आपके टॉप के चार बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके थे, उसके बाद ishan kishan वहां पे आते हैं और एक धमाकेदार इनिंग खेलते हैं। धमाकेदार तो नहीं बोलेंगे क्योंकि इक्यासी गेंद में बयासी रन की वो पारी खेलते हैं, पार्टनरशिप लगाते हैं हार्दिक पांड्या के साथ और अपनी टीम को एक स्टेबल जिसे बोलते हैं सिचुएशन में पहुंचाते हैं। लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि ishan kishan के जो पिता हैं प्रणब पांडे जी ने प्रणब पांडे जी ने एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने ये बताया कि मेरी ishan kishan से क्या बात हुई थी और जब भी ऐसा कोई मुकाबला होता है तो मेरी ishan kishan से ज़रूर बात होती है। तो जो वहाँ पे पत्रकार थे उन्होंने उनसे पूछा कि आपकी ishan kishan से इस मैच को लेकर क्या बातचीत हुई थी, तो उन्होंने बोला कि हमारी मैच डे वाले दिन कोई बात नहीं होती है और मैच से दो दिन पहले मेरी बात हुई थी और मैच के दो दिन पहले जब बात हुई थी तो ishan kishan को बस इतना ही मैंने बोला था कि पाकिस्तान के अगेंस्ट भी आप उसी तरीके से खेलना जैसे आप ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट खेलते हो, इंग्लैंड के अगेंस्ट खेलते हो या न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलते हो, तो कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए। जैसे पूछा गया उनसे कि हाई प्रेशर वाला गेम था, पाकिस्तान जैसी टीम सामने थी, तो आपने क्या मैसेज दिया? उन्होंने बोला कि भाई जैसे आप और टीमों के साथ खेलते हो वैसे ही आपको पाकिस्तान के साथ खेलना चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, उनसे सवाल किया गया कि आपको जो जो मिडल ऑर्डर में जो जिम्मेदारी दी गई उसको कैसे देखते हैं, क्योंकि आप तो ओपन कर रहे थे। तो इस पे उनसे सवाल पूछा गया उनके पिता से, तो उन्होंने सीधा जवाब दिया कि मैं देख रहा था ishan kishan काफ़ी टाइम से टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन मैंने उनसे इतना ही बोला कि जहां भी आपको बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है, चाहे वो टॉप ऑर्डर हो चाहे वो मिडल ऑर्डर हो, वहाँ पे आपको रन्स बनाने होंगे। टीम की रिक्वायरमेंट होती है और जहाँ पे भी टीम को रिक्वायरमेंट आपकी है, चाहे वो टॉप ऑर्डर में हो चाहे वो मिडल ऑर्डर में हो, तो वहाँ पे आपको रन्स बनाने होंगे। तो ये सारी चीज़ें उनके पिता ने उनको लेकर बताई, ishan kishan को लेकर बताई, और ये भी बताया कि जब वो टीम के साथ ट्रैवल करते हैं, क्योंकि हमने देखा है काफ़ी टाइम से वो चाहे वाइट बॉल क्रिकेट हो चाहे रेड बॉल क्रिकेट हो, टीम के साथ वो लगातार जुड़े रहते हैं, तो इसका एक्सपोजर भी मिलता है, खिलाड़ियों से वो बातचीत करते हैं, जिससे बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। ishan kishan ने ये भी अपने पिता को बताया जब उनकी बात हुई थी कि जिस तरीके से मैं टीम के साथ रहता हूँ, चाहे वो टेस्ट टीम हो, ओडीआई टीम हो या टी ट्वेंटी टीम हो, तो उस तरीके से आप बात देखते हैं कि सीनियर खिलाड़ियों से उनकी बातचीत लगातार होती रहती है और उस बातचीत से मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है और जो सीखते हैं वो ही एप्लीकेशन वो मैदान पे दिखाते हैं। और अगर आपको पता हो तो ishan kishan ने हाल फिलहाल में टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए आप देखें तो वेस्टइंडीज़ में उनके तीन अर्धशतक हैं, फिर बांग्लादेश वाली सीरीज़ अगर आपको याद हो तो वहाँ पे उन्होंने 200 भी लगाया था। तो ये उनके टॉप ऑर्डर बैटिंग में करने के परफॉर्मेंस थे, लेकिन यहाँ पे उनको मौका मिला नंबर पाँच पे खेलने का केएल राहुल की एब्सेंस में। आपको पता है कि केएल राहुल इंजरी की वजह से टीम से बाहर चल रहे हैं। एशिया कप के स्क्वाड में उनको नाम ज़रूर था, लेकिन ये बता दिया गया था फिलहाल वो शुरुआत के दो मैचेस नहीं खेलेंगे। और उसके बाद देखते हैं क्या रिपोर्ट आती है। और आज टीम का भी ऐलान हो सकता है वर्ल्ड कप के लिए, तो उस पर भी हमारी नज़र बनी रहेगी। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ पाकिस्तान मुकाबले की यही रही कि ईशान को ये कॉन्फिडेंस दिया उनके पिता ने। ईशान के पिता ने जब उनसे बात करी तो ये बताया खास तौर पे कि जब भी कोई ऐसा मुकाबला होता है तो आपको नहीं सोचना होता है कि सामने वाली टीम कौन सी है, आपको बस अपने नेचुरल गेम खेलना पड़ता है और ये सारी चीज़ें खेलनी पड़ती हैं कि चाहे भले कोई सी भी टीम सामने हो, बट आपको एक अपना नेचुरल गेम खेलना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें ईशान के पिता ने उस इंटरव्यू में बताई और ये भी बताया कि Ishan day by day progress कर रहे हैं, मैच्योरिटी उनके अंदर आ रही है। तो ये सबसे बड़ी चीज़ उन्होंने इस इंटरव्यू में बताई कि ईशान ने जिस तरीके से इनिंग को पेश किया, जिस तरीके से पार्टनरशिप लगाई, तो ये दिखाता है कि ishan kishan में मैच्योरिटी वाली गेम आ रही है, थोड़ा सा मैच्योर वो हो रहे हैं और अपनी गेम में वो लेके आ रहे हैं। इससे पहले आपने देखा होगा ishan kishan के साथ जो प्रॉब्लम हमने नोटिस करी थी कि वो स्ट्राइक रोटेशन को लेकर काफ़ी बार फंस रहे थे, क्लोज टू the body जब उनको बॉल किया जा रहा था तब वहां पे भी फंस रहे थे, लेकिन कल ये सारी चीज़ें नहीं दिखी। क्लोज टू the body उन्होंने काफ़ी अच्छे डिफेंस वहां पे करे और जो ख़राब बॉल थी, हारिस रऊफ का एक बॉल था जिस पे उन्होंने रख के वहां पे छक्का भी मारा था। तो ये सारी चीज़ें ishan kishan की बैटिंग में हमें चेंज देखने को मिले। जब जब स्ट्राइक रोटेट की बात आई, जब जब उन सिंगल डबल की बात आई, तो वो भी उन्होंने हार्दिक पांड्या के साथ मिलकर बखूबी उसको मतलब पूरा किया। सिंगल जहाँ पे लेना था वहाँ पे सिंगल, डबल जहाँ पे लेना था वहाँ पे डबल, और ख़राब बॉलों को उन्होंने पनिश भी किया। अब बात करते हैं कि स्पिनर्स के अगेंस्ट उनकी परफॉर्मेंस जो कि बताई जा रही थी कि नंबर चार नंबर पाँच पे वो फंसते हैं, स्पिनर्स के अगेंस्ट वो फंसते हैं, क्योंकि टॉप ऑर्डर में आपके पेसर ऑपरेट करते हैं, पावर प्ले रहता है, फील्ड अंदर रहती है, तो वो वहाँ पे ishan kishan उसका फ़ायदा उठा लेते हैं। लेकिन कल सिचुएशन डिफरेंट थी, वो मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने आए। जब आपके टॉप चार के बल्लेबाज निकल लिए थे तो सबसे ज़्यादा प्रेशर आप पे होता है कि कोई ऐसा बंदा आए और ऐसी पार्टनरशिप लगाए और वहाँ पे इनिंग को स्टेबल करके टीम इंडिया को सम्मानजनक स्कोर तक पहुँचाए। तो वही सारी चीज़ें ishan kishan की बैटिंग में आपको नज़र आई। और उनके पिता से जब ये भी पूछा गया कि आपको क्या लग रहा था जब टॉप ऑर्डर के चार बल्लेबाज आउट हो गए थे तो इनिंग को कौन बढ़ाएगा, तो उन्होंने भी ये बोला कि मेरे को लग रहा था कि ऐसा बल्लेबाज आना चाहिए जो वहाँ पे पार्टनरशिप बिल्ड करे और इनिंग को अच्छा वहाँ पे पेस करे। और वही चीज़ हुई कि ishan kishan जब बैटिंग करने आए तो वहाँ पे उन्होंने थोड़ा मैच्योरिटी दिखाई, थोड़ी क्या बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी दिखाई, कोई ऐसा मतलब गेम नहीं खेला, कोई ऐसे रैश शॉट नहीं खेले जहाँ पे वो आउट हो सकते थे। मैच्योरिटी वाला गेम उन्होंने दिखाया, सिंगल डबल वहाँ पे उन्होंने लेके दिखाई।
चौके छक्के वहाँ पे मारे दे मारे उन्होंने, शादाब को अटैक किया, नवाज़ को अटैक किया, आगा सलमान को अटैक किया, इवन हारिस राफ को भी उस तरीके से उन्होंने मतलब पनिश किया। तो ये सारी चीज़ें ishan kishan की बैटिंग में कम देखने को मिलती थी। बट कल की इनिंग, हाई प्रेशर वाला गेम, पाकिस्तान सामने, एशिया कप जैसा बड़ा टूर्नामेंट और वहाँ पे फ्लरिश करना ishan kishan की बैटिंग में चार चांद लगाता है। और अब देखना ये होगा कि केएल राहुल जब आते हैं तो क्या ishan kishan बाहर होंगे, क्या उनके जो प्लेइंग 11 है, प्लेइंग 11 में जो उनका स्थान है क्या वो अब नहीं रहेगा? क्योंकि जब जब प्लेयर लगातार रन बनाता है, क्योंकि ishan kishan के साथ हमने पहले भी देखा था जब वो बांग्लादेश के खिलाफ उन्होंने 200 लगाया था, उसके बाद भी टीम से ड्रॉप हो गए थे। और अब भी सिनेरियो और जिसे बोले कि सारी चीज़ें ऐसी बन रही हैं कि केएल राहुल अगर टीम में आ जाते हैं, फिटनेस टेस्ट उनका होगा और देखते हैं वर्ल्ड कप की टीम में वो आ जाते हैं तो क्या ishan kishan बैठेंगे, क्योंकि वो as a wicket keeper batter backup के तौर पर हैं, एज अ बैकअप ओपनर के तौर पर हैं। तो क्या ईशान के राहुल राहुल के राहुल के आने से ishan kishan की जगह को खतरा है? ये सब आपसे डिस्कस भी करेंगे और जैसे ही टीम आएगी उस पर भी बात करेंगे और प्लेइंग प्लेइंग 11 का क्या कॉम्बिनेशन बनेगा उसको लेकर भी चर्चा करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और Sports Hour को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारा फेसबुक का पेज है Sports Hour के नाम से, उसे भी जाके फॉलो करें। और ये इंटरव्यू प्रणब पांडे जी का जो उनके पिता है वो आपको कैसा लगा ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यही सब है, कुछ सुधार अगर आपको लगता है कि हमें अपने चीज़ों में करना चाहिए वो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। बाकी एशिया कप की पूरी कवरेज आपको Sports Hour पे मिली रही है। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो में इतना ही और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें। फिलहाल चलते हैं। जय हिंद, जय भारत।